नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब? आप सबका स्वागत है हमारे channel A four L L B में। दोस्तों, इस सेशन में आज हम बात करने वाले हैं आईपीसी यानी भारतीय दंड संहिता के कुछ महत्वपूर्ण अपराध और उससे संबंधित धाराओं के बारे में, और इसके साथ साथ हम जानेंगे कि इसमें सज़ा क्या होती है, जुर्माना क्या लगाया जाता है और ऐसे अपराध जो हमारे समाज में आमतौर पर घटते रहते हैं। और यह वीडियो आपको यह ज़रूर देखना चाहिए क्योंकि आम नागरिक होने के नाते हमें यह पता होना चाहिए कि किस अपराध में कौन सी सज़ा सुनाई जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो महत्वपूर्ण अपराधों में सबसे पहले नंबर पे आता है राजद्रोह का, जो आईपीसी के सेक्शन 124 ए यानी कि धारा 124 का में सज़ा का प्रावधान किया गया है। तथा जो व्यक्ति यानी कोई व्यक्ति अगर राजद्रोह करता है तो उसे तीन वर्ष तक की सज़ा तथा जुर्माने से दंडित किया जा सकता है या जुर्माने और सज़ा दोनों से भी दंडित किया जा सकता है। फिर अगली महत्वपूर्ण धाराओं में आती है विधि विरुद्ध जमाव करना, यानी किसी व्यक्ति द्वारा विधि विरुद्ध जमाव करना या उसमें सदस्य होना, जो आईपीसी के सेक्शन 143 में सज़ा का प्रावधान दिया गया है। यानी किसी व्यक्ति द्वारा कहीं पर विधि विरुद्ध जमाव होता है या उसका वो सदस्य होता है तो उसे छः महीने तक की सज़ा और जुर्माना तथा सज़ा और जुर्माना दोनों से भी दंडित किया जा सकता है। फिर जो अगली महत्वपूर्ण अपराध आता है वो है मिथ्या साक्ष्य देना, यानी कोई व्यक्ति झूठी गवाही देता है या मिथ्या साक्ष्य देता है तो उसे भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ तिरानवे में अपराध की श्रेणी में माना गया है। इसमें जो सज़ा का प्रावधान दिया गया है वो है सात वर्ष और जुर्माना दोनों से भी दंडित किया जा सकता है। फिर अगले महत्वपूर्ण अपराध आता है वो है भारतीय सिक्कों का कूटकरण करना, जो आम बोल भाषा में कहते हैं नकली पैसा बनाना। यह भारतीय दंड संहिता की धारा 232 में सज़ा का प्रावधान दिया गया है, सज़ा की श्रेणी में माना गया है। इसमें जो सज़ा दी गई है वो है आजीवन कारावास या 10 वर्ष की सज़ा तथा जुर्माना से दंडित किया जा सकता है। फिर जो अगली महत्वपूर्ण अपराध आता है वह है नकली स्टाम्प बनाना, यानी अगर कोई व्यक्ति नकली स्टाम्प बनाता है तो वह भारतीय दंड संहिता की धारा 255 में उसे सज़ा की श्रेणी में माना गया है, यानी सज़ा का प्रावधान किया गया है। इसमें जो सज़ा है वो है आजीवन कारावास या 10 वर्ष की सज़ा हो सकती है, यह निर्भर करता है जज के विवेकाधीन पर। फिर अगली महत्वपूर्ण अपराध के बारे में बात करें तो यह है जल प्रदूषण करना। अगर कोई व्यक्ति द्वारा किसी व्यक्ति द्वारा जल प्रदूषण किया जाता है तो उसे धारा यानी भारतीय दंड संहिता की धारा 277 में सज़ा की श्रेणी में माना गया है, यानी सज़ा हो सकती है उसे तीन महीने की सज़ा या जुर्माना या पाँच सौ रुपये की जुर्माना हो सकता है। फिर अगले महत्वपूर्ण अपराध के बारे में बात करें तो अगले महत्वपूर्ण अपराध है वायुमंडल को प्रदूषण करना। इसमें जो धारा है वो धारा दो सौ अठहत्तर, इसमें पाँच सौ रुपये के जुर्माना और सज़ा दोनों हो सकती है। अगला जो अपराध है वो है अश्लील पुस्तकों की बिक्री करना, यानी किसी व्यक्ति द्वारा अश्लील पुस्तक बिक्री करते हुए पकड़े जाने पर उसे आईपीसी की धारा दो सौ बानवे में सज़ा का प्रावधान दिया गया है। इसमें जो सज़ा है वो है दो वर्ष तक का कारावास या जो दो हज़ार रुपये तक का जुर्माना हो सकता है या उसके, उसको चेतावनी देकर छोड़ दिया जा सकता है। फिर जो अगला बहुत ही महत्वपूर्ण अपराध आता है वो है हत्या, यानी किसी व्यक्ति को मार देना या जान से मार देना या किसी व्यक्ति की हत्या कर देना। इसमें जो आईपीसी की सेक्शन 302 यानी धारा 302 में सज़ा का प्रावधान दिया गया है। इसमें जो सज़ा है वो है आजीवन कारावास या जुर्माना या कारावास जुर्माना दोनों हो सकता है। फिर अगले महत्वपूर्ण अपराध आता है वो है दहेज की हत्या, यानी किसी भी महिला को दहेज के लिए मार देना या हत्या कर देना। इसमें जो आईपी आईपीसी की सेक्शन यानी धारा 304 बी में सज़ा का प्रावधान दिया गया है। इसमें जो सज़ा है वो है सात वर्ष तक की सज़ा, यानी लगभग सात वर्ष तक की सज़ा हो सकती है और इसको बढ़ाकर आजीवन कारावास भी किया जा सकता है। फिर जो अगली महत्वपूर्ण अपराध है वो है ऐसे व्यक्ति को जिसको सोचने समझने की क्षमता नहीं है, यानी को, अगर कोई बच्चा हो या विकृत चित्त है उसको आत्महत्या के लिए प्रेरित करना या उकसाने पर आईपीसी यानी भारतीय दंड संहिता की 305 में सज़ा का प्रावधान किया गया है। इसमें जो सज़ा है उसको वह है मृत्युदंड या दस वर्ष तक की सज़ा हो सकती है। फिर जो अगले अपराध है वह है समझदार व्यक्ति को आत्महत्या के लिए उकसाना, यानी आप देख सकते हैं कि 305 में ऐसा था कि किसी विकृत चित्त यानी किसी जिसकी सोचने समझने की क्षमता नहीं है उसको 305 में सज़ा का प्रावधान किया गया है। और 306 में ऐसा है कि जिसको सोचने समझने की क्षमता है उसको आत्महत्या के लिए प्रेरित करना, इसमें सज़ा का प्रावधान किया गया है। इसमें जो सज़ा है उसमें दस वर्ष तक की सज़ा दी गई है या जुर्माने से दंडित किया जा सकता है। फिर जो अगली महत्वपूर्ण धारा आती है वो है धारा 307। इसमें जो अपराध है उसमें हत्या के करने की कोशिश करना, यानी किसी को जान से मार देने की कोशिश करना, इसमें अपराध की श्रेणी में माना गया है धारा 307 में। इसमें जो सज़ा है वह है दस वर्ष तक की सज़ा या जुर्माना दोनों से दंडित किया जा सकता है। फिर जो अगली महत्वपूर्ण धारा आती है वो धारा 309। इसमें जो अपराध है वो है आत्महत्या करने की कोशिश करना, यानी अगर कोई व्यक्ति आत्महत्या की कोशिश करता है यानी खुद को मारने की कोशिश करता है तो उसे एक साल की सज़ा यानी धारा 309 में एक साल की सज़ा या जुर्माना दोनों से दंडित किया जा सकता है। तो साथियों, अभी आपने देखा है इंडियन पेनल कोड यानी भारतीय दंड संहिता ये कुछ पंद्रह महत्वपूर्ण धाराएं और अपराध, उसमें होने वाली सज़ा क्या लगाई जाती है, इन सबको अभी आपने देखा।
और, और भी हमने महत्वपूर्ण धाराएं और अपराध अगले वीडियो में डाल दिए हैं, जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। और भी कानून की बातें जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। कुछ भी जानकारी के लिए कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए, मैं बताने की पूरी कोशिश करूँगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, धन्यवाद।